हे वाईटीबीएन्स की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आप manali जाना चाहते हैं बिना किसी पैकेज के, लगभग बहुत ही कम कॉस्ट में, तो आप कैसे पहुंच सकते हैं। इस आज की वीडियो में मैं पूरी तरह से आपको डिटेल बताने जा रहा हूं। तो आइए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और जान लेते हैं कि बहुत ही कम बजट के अंदर आप दिल्ली से manali कैसे पहुंच सकते हैं, वहां कैसे स्टे कर सकते हैं, वहां पर डिनर, ब्रेकफास्ट, लंच कैसे, कितने का और कहां पर मिलेगा, क्या कहां पर आपको घूमना होगा, सबसे सस्ता घूमना फिरना कैसे आप कर पाएंगे, ऐसी जुड़ी हुई बहुत सारी जानकारियां आपको इस वीडियो में मैं देने जा रहा हूं। तो आइए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और जान लेते हैं सारी डिटेल। और हां दोस्तों, अगर आपने YTBHARAT चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन आ रहा है, क्लिक करके सब्सक्राइब करो, साथ ही में लगे बेल आइकन को दबाना, आइकन को दबाने के बाद ऑल को सेलेक्ट करना ताकि आगे आने वाले मेरे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसके साथ साथ अगर आप YTBHARAT के पिछले ढाई सौ से ज्यादा वीडियो को देखना चाहते हैं तो YTBHARAT चैनल पर अभी जाकर के सर्च करो और ट्रैवल से जुड़े हुए पूरी इंडिया के अलग अलग डेस्टिनेशंस के वीडियो देख करके एंजॉय करो। और आप भी इन डेस्टिनेशन पे जाना चाहते हैं तो आप इस डिटेल को लेकर के जाइए। और हाँ दोस्तों, अगर आप किसी और दोस्त को ये डिटेल शेयर करना चाहते हैं तो वीडियो के शेयर बटन पर शेयर कर दीजिए और वो उसको भी जो है फायदा पहुंचाइए। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो। चलिए शुरू करते हैं।
तो हे फ्रेंड्स, आपका welcome है आज के बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो में, जिसमें हम बताने हैं जा रहे हैं कि how to tour Manali as per your budget. आप अपने बजट के अंदर manali का टूर कैसे कर सकते हैं। इस पूरी डिटेल्ड एक्सेल में आपको बारीक से बारीक इंफॉर्मेशन दी जाएगी, जैसे how to reach Delhi Manali Delhi, how to book hotel in Manali, और सबसे इंपॉर्टेंट पूरा डिटेल manali sightseeing. तो तीन सेक्शंस में इस वीडियो को मैंने डिवाइड किया हुआ है। पूरे एक्सेल पर फॉर्मेट मैंने खुद क्रिएट किया है अपने एक्सपीरियंस के बिहाफ पर, जो मैं इतने सालों जा करके मैंने manali से गेन किया है, वो आज पूरा प्लॉट कर दिया है आपके सामने। तो बने रहिए इस वीडियो पर लास्ट तक। अगर आप manali का प्लान अभी कर रहे हैं या फ्यूचर में कभी जाना चाहते हैं तो इससे ज्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए हो नहीं सकती। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सवाल, how to reach Delhi Manali Delhi. दोस्तों दिल्ली manali दिल्ली कैसे आप पहुंचे, इसके लिए सबसे पहले मैं आपको मोड बताऊंगा। ये मोड है, सबसे कॉस्टली मोड है आपका, फ्लाइट से आप जा सकते हैं। और ये जो जितनी भी मोड हैं, फ्लाइट का तो बहुत कम किलोमीटर्स है, लेकिन अगर मैं आपको लैंड की बात करूं तो करीब डिस्टेंस पड़ता है दिल्ली से manali का पाँच सौ तीस kilometres up and पाँच सौ तीस kilometres down.
तो ये थोड़ा सा अप डाउन हो सकता है अगर आप थोड़ा सा रास्ता चेंज करें, लेकिन अराउंड इतना ही स्टैंडर्ड ड्यूरेशन है। फ्लाइट से आप जा सकते हैं, वॉल्वो चलती हैं दिल्ली से बहुत सारी, उससे जा सकते हैं, बहुत ही कंफर्टेबल यात्रा होती है। हिमाचल रोडवेज की बसें होती हैं, कैब होती है, बाइक आप रेंट ले सकते हैं, रॉयल इनफील्ड की बुलेट लेकर के जा सकते हैं। आइए अब इसका खर्चा जान लेते हैं। फ्लाइट लेंगे दिल्ली से तो लगभग चार हजार रुपये से लेकर के दस हजार रुपये तक की पड़ती है सीजन के अकॉर्डिंग। वॉल्वो की बस लोगे तो हजार मिनिमम से मैक्सिमम दो हजार रुपये। हिमाचल रोडवेज की बस लोगे, I S B T international interstate bus terminal से लोगे आप तो आपको लगभग साढ़े छः सौ रुपये की पड़ेगी। कैब करोगे तो आपको एक साइड का लगभग सात हजार रुपये चार्ज करेगी। और बाइक रेंट पे लोगे तो उसका मैं फंडामेंटल आपको बताता हूँ, उसमें रेंट होता है, अगर आप कोई सी भी बाइक ले रहे हैं रॉयल इनफील्ड की तो कम से कम हजार रुपये पर डे होता है, तो पाँच हज़ार का तो वही हो गया। और फ्यूल और टोल टैक्स मिला लोगे तो लगभग नौ हज़ार रुपये अप एंड डाउन का पड़ेगा, मतलब दिल्ली manali और दिल्ली आने जाने का पड़ेगा। बाकी ये जो फ्लाइट वॉल्वो हिमाचल और कैब का मैंने बताया है ये सिर्फ सिंगल साइड का चार्ज है आपका। तो I think आप समझ चुके होंगे इस पूरी चीज को कि आप दिल्ली कैसे पहुंच सकते हैं। Flight, Volvo, roadways bus, cab और बाइक, आपके ये फाइव मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट थे। अब हम जब manali पहुंच जाते हैं तो सबसे दूसरा बड़ा हमारे यहाँ सवाल होता है कि हम वहां पर hotel को कैसे बुक करें। दोस्तों आप ट्रैवल एजेंट्स के थ्रू hotel को बुक करा सकते हैं, आप डायरेक्ट बुकिंग कर सकते हैं। डायरेक्ट बुकिंग मतलब जब आप manali के अंदर एंट्री करें और सीजन ऑफ हो तो आप डायरेक्ट बुकिंग करा सकते हैं। वहां पर किसी भी hotel में जाकर के आप रूम को चेक करके बुक करा सकते हैं। और ओयो जैसी hotel की जो ऐप है आप वहां से भी अपनी hotel की बुकिंग करा सकते हैं, जो बहुत ही ईजी है आज के टाइम पर कराना। और जो hotel का चार्जेस होता है तो मिनिमम पाँच सौ रुपये से लेकर के मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपये पर नाइट के वहां पर चार्जेस आपको पड़ सकते हैं। तो ये मैंने बताया आपको ओवरऑल hotel के बारे में कि क्या क्या मोड है, क्या क्या चार्जेस हो सकते हैं। तो I think आप समझ गए होंगे। सेकंड हमारा पार्ट वीडियो का कि how to book hotel in Manali. अब चलते हैं सबसे बिग पार्ट पर और सबसे इंफॉर्मेटिव पार्ट पर, वो है आपका manali sightseeing. दोस्तों manali जब हम लोग जाते हैं तो वहां पर हमारी ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कि कम से कम दिनों में कंफर्टेबली हम manali के आसपास के सारे एरिया और manali कैसे घूम सकते हैं। तो manali manali की अगर हम बात करें तो सबसे पहला हम इसको सीजन में डिवाइड करेंगे, दूसरा हमारा कॉलम है प्लेसेस टू विजिट, तीसरा है डिस्टेंस फ्रॉम मॉल रोड कितना है, क्या आपको सजेस्ट किया जाता है किससे आप यात्रा करें मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट से, और ऑल्टरनेट क्या क्या मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है इन सभी जगहों पर घूमने के लिए।
चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं पूरे साल जो आप लोकल साइटिंग कर सकते हैं वो आपका लगभग माल रोड से पाँच किलोमीटर के एरिया में पूरा सब कुछ लोकल साइटिंग पड़ती है। मैं प्रीफर करूंगा आपको कि आप बाय वॉकिंग, आप पैदल अगर घूम सकते हैं जीरो से पाँच किलोमीटर की यात्रा में तो आप लोकल साइटिंग पैदल ही घूम के कर लीजिए, नहीं तो आप टैक्सी करेंगे तो बारह सौ रुपये से पंद्रह सौ रुपये लेगा। आप चार लोगों को आपको अलग अलग इन सारी लोकेशन पे घुमा देगा, जैसे club house, Van Vihar, Mall Road, Hadimba Devi temple, Manu temple, Tibetan monastery और ओल्ड manali. लेकिन मैं उनको ये सजेस्ट करूंगा कि वो ऑल्टो टैक्सी वाला ये ऑल्टरनेट तब लें जब वो हनीमून पैकेज को लेकर के जा रहे हैं। और जब आप हनीमून पैकेज करते हैं तो ज़्यादातर हनीमून पैकेज में ये चीज़ होती ही होती है। ये मैं चीज़ आपको बता रहा हूँ, जो आप वॉकिंग करके जाएं ये उन लोगों के लिए है जो फ्रेंड्स के साथ जा रहे हैं या उन लोगों के लिए है जो फैमिली जो अभी यंग है, जो आराम से घूम फिर सकती है। तो उनके लिए मैंने बताया local sightseeing, club house, Van Vihar, Mall Road, Hadimba Devi temple, Manu temple, Tibetan monastery और ओल्ड manali आप घूम सकते हैं लोकल साइटिंग में। तरीके मैंने बता दिए कब वॉक करें कब वॉक ना करें। आगे चलते हैं, सीजन को चेंज कर देते हैं। ये है मार्च से अक्टूबर और नवंबर से फेब। मार्च से अक्टूबर में अगर आप जा रहे हैं सोलांग वैली और वशिष्ठ टेम्पल, तो ये करीब मॉल रोड से पड़ता है चौदह किलोमीटर्स। और जो मैं सजेस्ट कर रहा हूं कि आप जाइए मार्च से अक्टूबर में आप जाइए, जिसमें आप ऑटो कर लीजिए, छह सौ से सात सौ रुपये लेगा, जो आपको सोलांग वैली भी घुमा देगा और वशिष्ठ टेम्पल भी घुमा देगा छह सौ से लेकर सात सौ रुपये में। और अगर आप बाइक रेंट कर लेते हैं तो दो लोग आप घूम सकते हैं बाइक पर Solang valley Vashisht temple. Bike का रेंट आपका एक दिन का पाँच सौ से पंद्रह सौ रुपये पड़ता है और प्लस बस पेट्रोल आपको डलवाना है। इसके बाद और अगर आप जाना चाहें तो ऑल्टो टैक्सी से आप घूम सकते हैं मार्च से लेकर के अक्टूबर में, चार लोगों को एक साथ घुमाएगी और ये करीब आपका लेगी पंद्रह सौ रुपये अप एंड डाउन का। सोलांग वैली से मॉल रोड और मॉल रोड से सोलांग वैली और साथ में वशिष्ठ टेम्पल, पंद्रह सौ रुपये में चार लोगों को घुमा देगी। Choice is yours. उसके बाद नवंबर से फेब की बात कर लेते हैं, जब डेंस स्नोफॉल पड़ती है तब सोलांग वैली वशिष्ठ टेम्पल जाने का तरीका बताता हूँ। चौदह किलोमीटर सोलांग वैली पड़ती है, मॉल रोड से लगभग पाँच किलोमीटर के आसपास पड़ता है आपका Vashisht temple. Four into four Gypsy ही चलती है, सोलांग वैली जाएं या वशिष्ठ टेम्पल जाएं, क्योंकि इतनी ज़्यादा स्नोफॉल होती है कि आप नॉर्मल किसी भी व्हीकल से जा नहीं सकते। आपको जब जाएंगे तो आपको इसका खर्चा पड़ेगा लगभग पैंतीस सौ रुपये। और कितने लोग बैठ सकते हैं बता देता हूँ, इसके अंदर ड्राइवर एक होता है, पांच लोग प्लस आप बैठ सकते हैं, तो कुल मिलाकर के छह लोग आप बैठ करके जिप्सी में जा सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं, अगर आप कुल्लू कसोल मणिकरण घूमना चाहें तो सीजन के अकॉर्डिंग दो में डिवाइड किया अगेन फिर से मार्च से अक्टूबर। कुल्लू कसोल मणिकरण जाते हैं, लगभग पिचासी किलोमीटर है मॉल रोड से। ऑल्टो टैक्सी मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ तीन हज़ार से पैंतीस सौ रुपये तक मैक्सिमम ले सकती है। इसके बाद अगर आप बाइक को रेंट कर लेते हैं तो वही पाँच से पाँच सौ से पंद्रह सौ रुपये प्लस पेट्रोल।
इसके बाद चलते हैं नवंबर से फेब जब स्नोफॉल पड़ती है, कुल्लू कसोल मणिकरण घूमने के लिए वही सेम पचासी किलोमीटर्स। वहाँ पर ज़्यादातर उन दिनों में जो स्नोफॉल पड़ती है तो बताया आपको फोर इंटू फोर की जिप्सी करनी पड़ती है जो पैंतीस सौ रुपये ही लेगी स्नोफॉल के दिनों में। और अगर स्नोफॉल नहीं पड़ रहा है उस दिन तो आपको ऑल्टो टैक्सी वाला तीन हज़ार रुपये में घुमा देगा, चार लोगों को साथ में ले जाएगा। जिप्सी में पहले ही बताया आपको कि आप फाइव प्लस वन बैठ सकते हैं। तो ये बात हो गई कुल्लू कसोल मणिकरण अगर आप घूमना चाहें। अब आपको बताते हैं आपके सपनों का जो मेन डेस्टिनेशन है रोहतांग पास, वो केवल जून से अक्टूबर के बीच में खुलता है। करीब पच्चीस किलोमीटर है आपका मॉल रोड से। ऑल्टो टैक्सी की बात करें तो ढाई हज़ार से तीन हज़ार रुपये लेती है, जिसमें रोहतांग घूमने का परमिट भी इंक्लूडेड होता है इसी के अंदर। और अगर आप बाइक रेंट से जाना चाहें, बाइक को रेंट करना चाहें तो स्नोफॉल बाइक से रेंट करना चाहें तो स्नोफॉल क्योंकि पड़ नहीं रही होती है तो आप स्नोफॉल के बिना बाइक रेंट करके जा सकते हैं। पाँच सौ से पंद्रह सौ रुपये प्लस पेट्रोल प्लस यही जो बाइक रेंट वाले आपके होंगे वो तीन सौ रुपये का आपको रोहतांग का परमिट बनवा करके दे देंगे। तो I think आप समझ चुके होंगे मनाली सोर्ट साइट सीइंग की सारी इन्फॉर्मेशन आपको मैंने इस वाले पार्ट में दी, जो हमारा थर्ड पार्ट था वीडियो का। और इसमें आप इस स्क्रीन को पॉज करके भी देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने स्क्रीन को रोक दिया है, यहाँ पर पॉज करके इस पूरे ग्राफ को जो एक्सेल पे बनाया गया है आप समझ सकते हैं और समझ करके आप मनाली बहुत ही आराम से अपने बजट के अकॉर्डिंग घूम सकते हैं। तो अगर मैं ऑन एन एवरेज बात करूं तो मनाली घूमने का जो नॉर्मल खर्चा है दिल्ली से लेके मनाली और वापस दिल्ली आने का, वो आपका तीन हजार रुपये के आसपास लगभग पड़ना चाहिए, जिसमें आप आराम से घूम फिर करके वापस दिल्ली मनाली से आ सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा लग्जरियस चाहिए तो आपका पाँच हजार रुपये करीब पड़ेगा, और आपको ज़्यादा ही लग्जरियस चाहिए, आपको बिल्कुल लग्जरी चाहिए तो आपका सात हज़ार रुपये से लेकर के दस हज़ार रुपये तक के बीच में पड़ना चाहिए, जो आपका होटल में इंक्लूडेड होता है। और अगर आप हनीमून पैकेजेस की बात करें तो वो आपके लगभग स्टार्ट हो जाते हैं साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये से लेकर के तीस हज़ार चालीस हज़ार तक जाते हैं। तो डिपेंड करता है कि आप कौन सी कैटेगरी का होटल ले रहे हैं या कौन कौन सी सर्विसेज ले रहे हैं। मैं सजेस्ट ये करूंगा कि हमेशा हनीमून पैकेज हमें एवरेज लेना चाहिए। आपको कम से कम साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये से लेकर के साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये तक का ही हनीमून पैकेज लेना चाहिए अगर आप असलियत में वहाँ पर सही से हनीमून करना चाहते हैं। इसके बाद बहुत लग्जरी चाहिए, आपके पास एक्स्ट्रा पैसा है तो आप पच्चीस तीस हज़ार रुपये तक का पैकेज ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। ये स्क्रीन पॉज मैंने यहाँ पे रखी हुई है, इससे जुड़े हुए कोई भी सवाल आपके रह जाते हैं तो YTBHARAT चैनल पर आप पूछ सकते हैं। सारे सवालों के जवाब आपको हमेशा की तरह दिए जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब ना करना भूलें और साथ ही में लगे बेल आइकन को दबा के ऑल को सेलेक्ट करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, ना अच्छा लगे तो सजेशन देकर के डिसलाइक करें। मिलते हैं YTBHARAT के इस तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, बने रहिए YTBHARAT चैनल पर। Thank you.
सब्सक्राइब कीजिए Y T Bharat channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।